motu aur patlu एक छोटे से गांव में रहते थे। उनके गांव में एक बहुत ही संयमित और निष्कलंक आदमी था जिसका नाम था मकान मालिक। मकान मालिक अपने मकानों को किराए पर देने के लिए बहुत प्रसिद्ध थे। उनके मकान को लोग बहुत पसंद करते थे क्योंकि वे सुरक्षित, साफ और सुविधाजनक होते थे। एक दिन motu और patlu को एक नई दुकान खोलने का विचार आया। वे चाहते थे कि उनका व्यापार बढ़े और लोग उनकी दुकान से खुश हों, लेकिन उनके पास उत्तराधिकारी जगह नहीं थी। तभी उन्हें मकान मालिक की याद आई। motu और patlu ने मकान मालिक के पास जाकर अपनी समस्या बताई। मकान मालिक ने सुना और उनकी बात को समझा। उन्होंने दोनों को एक अच्छा मकान किराए पर देने का वादा किया। motu और patlu को बहुत खुशी हुई। वे जल्द ही अपनी दुकान की तैयारी में लग गए। मकान मालिक ने उन्हें अच्छा समर्थन और सहायता दी। उनकी दुकान खुलते ही लोग वहां आने लगे। motu और patlu ने उन्हें अच्छी सेवा और उत्कृष्ट उत्पाद प्रदान किए। लोग उनकी दुकान से बहुत खुश थे और वे उन्हें बार-बार आने लगे। मकान मालिक ने भी देखा कि motu और patlu अपने काम में बहुत मेहनती और समर्पित हैं। उन्होंने उन्हें और उनकी दुकान की मदद की। वह उनके साथ हमेशा सहयोग करते रहे। धीरे-धीरे motu और patlu की दुकान की पॉपुलैरिटी बढ़ने लगी। लोग उनकी दुकान से विभिन्न प्रकार के सामान खरीदने लगे और वे अपने व्यापार में सफल हो गए। motu और patlu की मेहनत और मकान मालिक की सहायता से उनकी दुकान ने कुछ ही समय में बहुत ही प्रसिद्धि हासिल की। वे अपने गांव का गर्व बन गए और सभी उन्हें प्रशंसा करने लगे। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि मेहनत, समर्थन और सहयोग से हर मुश्किल को आसानी से पार किया जा सकता है। अगर हम दृढ़ संकल्प से काम करें और अपने लक्ष्य के प्रति समर्पित रहें, तो हमें सफलता जरूर मिलेगी। motu और patlu की यह जिंदगी से भरी कहानी हमें यह याद दिलाती है कि सहायता का महत्व हमारे जीवन में कितना है।
Comment, share and subscribe my channel for cartoon video.